हाय एवरीवन, आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ बहुत ही अनोखी ट्रिक से सीधे दाल फ्राई और चावल बनाने का तरीका। इसमें आपका समय बचेगा, गैस बचेगी और बहुत ही स्वादिष्ट आपके दाल चावल बनेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो यहाँ तो यहाँ पर मैंने दो कप तुअर की दाल और दो कप चावल लिए हैं। आप जितना बनाना चाहते हैं। तो सबसे पहले इनको हम पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने दोनों चीज़ों को अच्छे से धो लिया है। अब हमने यहाँ पर एक कुकर रखा है और कुकर में हमने डाले है एक चम्मच सरसों का तेल। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा। जब जीरा चटकने लगेंगे तब हम इसमें डालेंगे हींग और हींग डालने के बाद यहाँ पर हम डालेंगे कटा हुआ लहसुन और कटा हुआ अदरक, जिसको हमने बारीक कट कर लिया था। अब इनको हम हल्का सा भुनने देंगे। जब अदरक लहसुन भुन जाएँगे तब हम इसमें डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च और मिर्च को भी हम हल्का सा तेल में फ्राई होने देंगे। अब हम डालेंगे कटी हुई प्याज और प्याज को हम सुनहरा होने तक अच्छे से तेल में फ्राई कर लेंगे, यानी कि भून लेंगे। तो आपको प्याज को खूब अच्छे से भून लेना है। तो ये देखिए प्याज जो है इसका कलर टेक्सचर चेंज हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे कटे हुए टमाटर और साथ में ही हम डालेंगे कुछ मसाले। तो मसाले में हम डाल रहे हैं आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच करीब हम डालेंगे धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला और यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इनको मसालों को हम खूब अच्छे से भून लेंगे। जब मसाले से बढ़िया खुशबू आने लगे और ये मसाले बढ़िया तेल छोड़ दें तो समझ लीजिए कि मसाले जो है बहुत अच्छे से भुन चुका है। अब हम डालेंगे जो हमने धुल करके दाल रखी थी, तुअर की दाल, हम दाल को डाल देंगे। तो इससे हमारा समय बच जाता है, एक ही बार में हमारी दाल जो है फ्राई हो जाती है। तो अब हम दाल को अच्छे से मसाले में मिक्स करेंगे। तो ये तरीका उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जिनको बहुत जल्दी रहती है, सुबह ऑफिस जाना पड़ता है या बहुत से काम रहते हैं घर पर, तो उनके लिए बहुत बढ़िया ऑप्शन है। सब कुछ एक साथ ही बन जाता है और कम समय में। तो हम दाल को खूब अच्छे से मसाले में भूनेंगे। जब दाल खूब अच्छे से मिक्स हो जाएगी तब हम इसमें डालेंगे पानी। तो आप अपने हिसाब से पानी डाल सकते हैं, जितना आप दाल में पानी पसंद करते हैं। पतली दाल पसंद करते हैं तो ज़्यादा पानी डालें, थोड़ा सा गाढ़ी पसंद करते हैं तो कम पानी डालें। तो हमने इसमें पानी डाल दिया है। अब हम तैयारी करते हैं चावल की। तो चावल के लिए मैंने यहाँ पर एक लोटा लिया है जिसमें मैंने चावल धुल करके जो रखे हुए थे, तो हम चावलों को लोटे में डाल देंगे।
और अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो जितना चावल लिया है मैं उतना ही इसमें पानी डाल रही हूँ। थोड़ा सा मैं सिर्फ ज़्यादा डालूँगी पानी, बिल्कुल ज़रा सा। और अब हम इस लोटे को डायरेक्टली कुकर में रख देंगे। और अब मैं यहाँ पर सादा चावल नहीं बना रही हूँ, मैं इसको पुलाव का रूप दे रही हूँ। तो मैं इसमें डालूँगी आधा चम्मच जीरा। अगर आप सादा चावल बनाना चाहते हैं तो कुछ भी ना डालें, लेकिन मैं जीरा राइस बना रही हूँ या इसे आप सिंपल सा पुलाव कह लीजिए। और एक से डेढ़ चम्मच मैं यहाँ डालूँगी शुद्ध देसी घी। और यहाँ पर हम डालेंगे थोड़ा सा नींबू का रस, इससे चावल एकदम वाइट बनता है और खिला खिला बनता है, चिपकता नहीं है आपस में। और थोड़ा सा हम डालेंगे नमक, इससे थोड़ा टेस्ट अच्छा आता है चावल का। सूखे भी खाना चाहें तो अच्छे खा सकते हैं। अब हम एक प्लेट इसमें ढक देंगे जो पूरी तरह से लोटे को कवर कर ले। अब हम इसका ढक्कन बंद कर देते हैं और इसमें नॉर्मली हम दो सीटी आने तक पकने देते हैं। तो ये आपके कुकर पर डिपेंड है कि कितने सीटी में आपके दाल चावल बन जाते हैं। तो चलिए प्रेशर निकल चुका है। तो चावल जब ऊपर बने तो थोड़ा प्लेट ऊपर उठ गई है और मुझे लगता है थोड़ी सी दाल चावल में चली गई है। देखते हैं। हाँ, हल्की सी दाल इसमें चली गई है क्योंकि मैंने प्लेट बहुत छोटी रखी थी। आप थोड़ा बड़ी प्लेट रखें तो बिल्कुल भी दाल नहीं जाएगी। तो लीजिए हमारे दाल चावल बन करके तैयार हो गए हैं। तो मैं आपको दिखा देती हूँ कि कितनी बढ़िया हमारी दाल बनी है। हमको डबल डबल मेहनत नहीं करनी पड़ी, एक ही बार में हमारी बहुत ही अच्छी दाल फ्राई बन करके तैयार हो गई है। तो अब हम इसमें डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है दाल से। ये देखिए, कोई कह नहीं सकता कि हमने डायरेक्टली फ्राई करके ये दाल बनाई है। बहुत ही अच्छी दाल बनी है। तो चलिए मैं आपको इसको एक प्लेट कटोरी में निकाल करके दिखा देती हूँ कि किस तरीके से दाल बनी है हमारी। ये देखिए कितनी बढ़िया दाल आप देख सकते हैं। देखने में ही कितनी सुंदर लग रही है तुअर की दाल। तो आप पानी अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। तो ये हमारी दाल बन गई है। मैं आपको चावल दिखा देती हूँ। तो चावल ऊपर ऊपर कुछ पीले हैं लेकिन नीचे वाइट होंगे क्योंकि नीचे तक पानी नहीं पहुँचा होगा। तो ये देखिए चावल भी हमारा बहुत बढ़िया एक एक चावल बना है। तो ये पुलाव भी कह सकते हैं आप इसको, तो सूखे भी खा सकते हैं। हमने इसमें नमक, जीरा, घी सब कुछ मिलाया है। तो बहुत बढ़िया हमारे चावल बने हैं। अगर आप बड़ी प्लेट ढक देंगे तो बिल्कुल सफ़ेद चावल बनेगा। तो ये देखिए हमारे दाल चावल बन करके तैयार हो गए हैं। तो चलिए पूरे दाल चावल को हम अलग बाउल में निकाल लेते हैं। तो ये देखिए हमारे पूरी फैमिली के लिए दाल चावल बन करके तैयार हो गए हैं। वो भी हमने छोटे कुकर में ही इनको बनाया है, बड़े कुकर का इस्तेमाल नहीं किया है। तो एक बार में पूरी फैमिली के लिए कम समय में, कम मेहनत में फटाफट दाल चावल बन करके तैयार हो गए हैं। तो आप भी इसको ट्राई करिएगा। उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए।